अगर इंजन की बात करें तो 2734 सिकाई जब आप उन ट्रेक्टर बंद कर देते थे तो वह पावर स्टेश्ट्रिंग लोक हो जाता है पेपर फेल्टर जो है अगर नीचे से कुछ कच्रा उपर आता है तो वेपर फेल्टर जो है हमारे इसमें किसान ट्रेक्टर एजनसी राण इसंटर माईगे यहां एक साक्र नामस्कर सटान भाइओ मैं शव्राइव कि अमरीक सिंगों मैं अभी आजको आई पर मोंट करती है आप इसका आगर इन्जन की बात करें तो 2834 सिसी सिका इसमें इंजिन आता है और इसमें लग लग वेरियंट में आता है जैसे मान के चलो कि आपको पहले तो इसमें साधा ब्रेक आता था अभी क्या है ऑईल ब्रेक आ रहा है हमारा अगर साधा स्टेरिंग है तो भी हमारा ऑईल ब्रेक आता है मैंने में सभी ट्रेक्टर में हमारा आउयल ब्रेक अभी निकाला है जैसे कि ट्रॉली के लिए क्या होता था मतलब कि जो ट्रॉली पे टेक्टर चलाते थे उनको ब्रेक का बहुत प्रॉब्लम आता था उसके लिए हमने आउयल ब्रेक किया है आउयल ब्रेक में क्या होता है कि थोड़ा सा ब्रेक दबाओ तो आप जैसे कि पहले यहां पर लगाया जाता था अबही के यह टेक्टर हमारा पोवर स्टेरिंग है अगर बात करें तो इस इसको वहां से पर नहीं किया अभी जैसे में जो गाड़ी का जैसे आता है वहीं से हमने आनी जो पावर होगा तो अंदर से शेजर्व कर के Mechanical steering की तरह ही काम करता है, और दूसरा पहले क्या है, वो तदा कि जब आप उन टेक्टर बंद कर देते थे, तो वो power steering lock हो जाता है, ये कभी lock नहीं होगा, अगर आपका बंद है टेक्टर, तो क्या है, ये manual work करना चालू कर देगा, और टेक्टर स्टार्ट हो जाएगा, तो य किसी कंपनी में भी 2734cc का इंजन नहीं है अगर हम महेंद्रा की बात करें तो 2048cc का इंजन जो है ओगन चाली-चाली एच्वी में आता है और फार्मट्रेग की बात करें तो वह तो लगबग 249 सीजी तक इंजन आ रहा है हमारा इसमें 2434 सीजी आ रहा है जिसमें क्या है जितनी ज्यादा सीजी होगी उतना आपका मतलब के इंजन भी जो है लॉंग टाइम चलेगा ना मान के चलो के इंजन में काम आएगा तो कम से कम 15-20 साल के बाद में आएगा अधरवा जाता है यह अन्डर लोड रहे के टेक्टर चलेगा ना के ओवर लोड रहे के चलेगा अभी इसकी बात करूं तो इसमें 3.16 पॉइंट आते हैं जैसे मान के चलो कि आप रोटा बेटर चलाते हो तो नीचे वाले में चलाते हो फूल सेंसिंग वाला कोई इंप्लीमेंट चल रहे हैं लिफ्ट की कैपसिटी जो है इसकी उठाने की जमता साड़े बारा सो केजी है और टैर के बारे मैं बात करूं तो इसमें 13-28 के टायर आते हैं कंपनी इसमें सीयर्ट वगएरा अपोलो गएरा मतलब के MRF भी 3-4 कंपनी के टैर जो है यूज होते हैं तो आगे वाले ट फोर स्टेज में आता है जैसे के मान के चलो दूसरे टेक्टर की मैं बात करूं तो उसमें जो है नीचे फिल्टर दिये जाती है और उसके बाद में उपर कुछ वह नहीं रहता हमारा एक और अलग से फिल्टर आता है अंदर जिसको हम पेपर फिल्टर बहुते हैं पेपर इसके फोरवड और टूरिवर्स के साथ में इसके जो मैंटेनेस की बात करूं तो जीरो मैंटेनेस में एक गेरवाक्स है तेंक्यू सर अम्रत सर ने बहुत यह जानकारी दिये है अभी कुछ हम स्ट्रेक्टर के बारे में आपको बताएंगे इसके प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो इसके अंदर बंप वाला प्लेटफॉर्म दिखने को मिल जाएगा जो कि फ्लेट नहीं है इसके अंदर साइड म और ड्राफ्ट कंट्रोल लिवर दिया हुए जो राइट हैट साथ में बिल्कुल सीट के पास में मिल जाएगा अगर इसके इस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात की जाए तो इसके अंदर आर्पीम मीटर टेंपरेचर मीटर डिजल मीटर सब दिख जाएगा तो कि यह डिजि अग पर बैटने पर टेक्टर का तो यही जानकारी ती मेरे दियरत दी गए जानकारी अच्छे लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरू कर देना अगर कुछ और जानकारी चीए किसान भाय तो कमेंट में लिख कर मुझे बता देना